असलाम अलेकूम कैसे हैं आप आज है संडे जानी दिमाश दिमाश फ्रेंच में कहते हैं और काफी दूप निकली हुई थी टी लूप वगरा भी खिले हुए तो आज फिर मैंने बच्चों के साथ मिलके यह डिसाइड किया के गार्डन शेड को साफ किया आज होगां चया हैं अब दिआ हो जांप हैं लोग तक दरहार रखन ञारे खोर आसिए उपड़ा जाय को भी तो एक मदर अरों चांपए यह पालम छिज बन सब्क्राइब करतें छेजिए सरी को बारन कि अनुबर कहते हैं बचाश ऑचित हैं कि डाले में फीर बड़न भी था कुछ अबी वे देखें सारी भी कड़िया हैं अडि इनको साइप करके तो दोबार tad समेट करकेएं अबी जी हमने सारा साफ किया और दोबार चीजों को रखा इसमें गार्डन चेयर टेब.. बच्चों की साइकल होती है और गार्डन में जो चीज जो यूजस होती हैं क्योंकि सर्दियों में तो कोई गार्डन में कान नहीं होता इस विज़ा से कोई इतने ख्याल रखने जरूरी नहीं होता एकन फिर भी कभी इसको चेक करना पड़ता तो आज अबीजी हमने इसको सारा साफ किया इसमें काफी चीजें एक्स्ट्रा पढ़ी हैं जो ठैकने वाल क्योंकि होगी सफ़ाई और अब यूजी हम चलते हैं गर केंडर और में खाना बनाऊंगी आज मैं बना रही हूं कालु कॉफ्ते उसके लिए मैंने कीमा लिया है यह आज में हाफ केजी के करीब होगा जए मैंने डीफरोस्ट किया bit अज रूस में इंसमें एड कुरूंगी ओमां है tri protocol अगेडी एक टेबल स्पून बैसन एक टी स्पून क्राश चली एक टी स्पून स्था यह साल्ट पर एक टी प전ो जीरा और कोता श्यानिय और टनीयन जीरे कपोडर लिया और साथ में मैंने उसके लेसन अधरक आटमाटर लिया जब से पहले मैं कोफटों का मसाला त्यार करके रखूंगी कोफटों मैंने बेसम, मिर्चे, नमक और मसाला डालके इसको हाथों की मदद से अच्छी तरह मिक्स करोगी हाथ मैंने अच्छी तरह वाश कर अगर ज़रूरत पढ़े तो धंडा पानी इसमें इसमार किया जा सकता है, मुझे थोड़ा साइज एक मा सहट लगा था तो इस वज़जा से मैंने थोड़ा सा पानी इसमें मिक्स करके इसको त्यार करके साइड पे रख लिया और अब भी जी मैं एक प्याज लिया द्र्मय सबसे पहले मैंने प्यास को चौपर में डाल के उसमें एक टेबल स्पून आइल शामल किया और उसको उसकी अच्छी तरह से पेस्ट बना लूगी यह देखें बिल्कुल बड़ी पेस्ट बन गी है इस तरह ग्रेवी में प्यास बगरा नजर नहीं आते हैं और अब इसमें मैं पैन में शामल करके एक टेबल स्पून आइल शामल किया और उसको ब्राउन होने के लिए रखा मैंने और फ्लेम में लिया और साथ ही जी अद्रक लसन का पेस्ट में त्यार कर लूँगी पैस्त त्यार करने के लिए मैंने इसमें और शामलने करोंगी य tässä मैं पानी नहीं करऊ po इस तरह से यह अच्छी है अच्छा सा पेस्ट त्यार हो जाता इसका पीडित त्यार करके मैंने साइड पर रख लेए और अभी जी टेमाटर को में काट होगी टेमाटर फ्रीज है इसलिए काट लेए बड़ी असानी से कट जाता हूँ एक बड़े साइज के लिए मेने जी प्यास फ्राइए हो रहा है इसको ज्यादा ब्राउनी करना मैने जब खॉप फ्राइए गात इसमें मैंने शामल करूंगी अद्रेक लशन का पेस्ट और इसको अच्छी तरह बूल लूँगी जब इसका कलर लाइट ब्राउन हो जाए तो फिर इसमें मैं टमाटर एड़ करूंगी इसमें टमाटर शामल की है और इनको अच्छी तरह बूल लूँगी और साथ ही इसके मैं रेड़ चिली शामल करूंगी और साथ ही एक टीस्पून अबर के मैंने रेड़ चिली एड़ किए और साथ ही एक टीस्पून शॉल्ट एड़ किए मैं जिस तरीकें से बनाती हूं वह तरीका मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूं अगर आप लोगों को पसंद आए तो आप ज़रूर ट्राइ कीजिए गा और मसाले को थोड़ी देर के लिए डांप के रख देते हैं ताकि टॉमाटर बगरा अच्छी तरह गल जाए और साथ ही मैं कुफते त्यार कर लेती हूं हाथ्थों पर आई लगा के कुफते बना लूँगी ना बड़े साइज के और ना ही छोटे साइज के मैं दरमेले कां तक पहुंचा है कि मसाले में मैंने सबस्मिच के शमय कर दी थी मिली मसाला बिल्कु तियार है अभी मैं इसमें कॉफते अड़ करूंगी सारे कॉफतों को मैंने मसाले मैट कर दिया है और उपर समय थोड़ी देर के लिए इसको डांप दो कि ताके यह अपनी बाप से अच्छी तरह पक जाए और साथ ही मैं आलू भी चील की काट लोगी आलू हमारे गर में ज्यादा पसंद किया जाते है इसलिए आलू आलू मैं ज्यादा अपने डालू है कि विए बच्छे गहरा शोख से खाते हैं आलू मैंने चील के काट के दो के रख रही है और अभी जी को फिंपी बुनाई करते हैं दो से तीन मिनिट तक मैंने इनको बून लिया और अभी मैं इसमें शामल करूंगी आलू और इसको इनको भी मैं एक से दो मिनिट बून लोंगी और साथ ही मैं थोड़ा सा पानी गर्म होने के लिए रखोड़ी क्योंकि अगर नीम गर्म पानी शामल किया जाए खाना बनाते वक्त तो खाने का बड़ा अच्छा टेस्ट आता पानी शामल किया अब जितना मुझे इसमें शोर बाचाईए मैं उतना पानी डाल रही हूं जाए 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 जब तक आलू बल जाएंगे और कोफते भी त्यार होगें अब इसमें मैं गर्म मसाला और दमी अड़ करूँ अगर आप लोगों को मेरी रस्पी प्रसांद आया ता आप जरूर ट्राइक करें और शेयर करें और मेरी वीडियो देखने का बहुत ब हुआ है झाल